elvish Yadav के दोस्त लव कटारिया को बिग बॉस घर में एक कंटेस्टेंट ने जोकर 2.0 बोल दिया है और उस जोकर 2.0 बोलने वाले साई केतन को elvish यादव ने ओपन वार्निंग दिया है। carryminati के साथ साथ fukra insaan भी mr Beast के वीडियो में दिखने वाले थे, बट क्यों नहीं दिखे ये पता चल जाएगा इसमें। अरमान मलिक का विशाल पांडे के साथ में फाइट हो गया है। gyan gaming फिर से जस्टिस के लिए आवाज उठाए हैं। इस तरीके के और भी बहुत सारी चीजें इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे सेट कर देना। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं बिग बॉस के बारे में। सो अगर आप बिग बॉस देख रहे हैं तो आपको पता होगा कि इस बार बिग बॉस में एक बाहर वाले कंटेस्टेंट का भी सिस्टम रखा गया है, जिसमें बिग बॉस अपने अकॉर्डिंग एक कंटेस्टेंट का चुनाव करते हैं और उसको कुछ पावर देते हैं कि बाहर की कुछ खबरें उसको मिलेंगी, वो अगले वीक के लिए इम्यून रहेगा यानी कि एलिमिनेट नहीं हो सकता। एंड इस तरीके के और भी कुछ पावर जो कि अभी तक sana sultan यानी कि सना खान को मिला था, बट ऑडियंस को एक पावर दिया गया कि अगर ऑडियंस को बिग बॉस के द्वारा चुने गए बाहर वाले कंटेस्टेंट का काम पसंद नहीं आता है तो उसको हटा सकता है उस पावर से। तो ऐसा ही हुआ है क्योंकि sana sultan का काम लोगों को ज्यादा पसंद नहीं आया है, जिसकी वजह से उनको बिग बॉस ने रिमूव कर दिया है और अभी और उनके प्लेस पे शायद बिग बॉस साई केतन राव को ये पावर दे दिया है। मींस कि साई केतन राव अभी बाहर वाले हैं, शायद इसी की वजह से बिग बॉस की तरफ से उनको कुछ खबर मिला है कि लव कटारिया elvish यादव का कॉपी कर रहे हैं और यही खबर जब साई केतन राव को मिला है तो इसका यूज करना वो शुरू कर दिए। इसके बाद लाइव हिट के अंदर देखने को मिला कि साई केतन राव अरमान मलिक के साथ में इस चीज के बारे में डिस्कस करने लगे। फर्स्टली साई केतन राव लव कटारिया के बारे में बोले कि ये लव कटारिया पिछले सीजन के विनर यानी कि elvish यादव का कॉपी कर रहा है। ऐसे तो मैं भी पिछले सीजन के कंटेस्टेंट्स या विनर का कॉपी कर सकता हूं, मैं तो एक्टर हूं, मैं तो उससे भी अच्छा कर लूंगा ऐसा करके। जिस पर अरमान मलिक बोलते हैं कि अच्छा चलो ये बताओ कि लव कटारिया ने इस घर में अभी तक क्या किया है, बस हंसाता है थोड़ा बहुत और बैठा रहता है, बस इससे काम तो नहीं चलेगा ना लव कटारिया, हंसे मजाक से काम नहीं चलता, आपको अपना स्टैंड लेना होगा ऐसा करके वो बोलते हैं। इसके बाद साई केतन राव बोलते हैं कि ऐसे नकल करने वाले लोगों को जोकर बोला जाता है, जोकर 2.0, जिस पर अरमान मलिक ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं, उनका ध्यान कहीं और होता है। फिर टोकते हुए साई केतन राव एक बार फिर से पूछते हैं, जिस पर अरमान मलिक साई केतन राव की बातों से एग्री करते हुए बोलते हैं कि हाँ वही जो दूसरों की नकल करता है वो जोकर ही होता है। फिर यहाँ इनका कन्वर्सेशन खत्म हो जाता है। इसके बाद फिर से साई केतन राव को देखता है कि वो sana sultan के साथ भी ये बात करते नजर आते हैं कि ये elvish यादव का कॉपी कर रहा है, जिसमें sana sultan बोलते हैं कि छोड़ो इसको हटाओ। उसके बाद देखा जाता है कि वो ग्रुप बनाने की भी बात करते हैं कि ग्रुप बनाते हैं, हम लोग आपस में लड़ते हैं ताकि लोगों को कंटेंट मिले एंड इस तरीके से इनका बात चल रहा होता है, जिसकी वजह से फिलहाल बिग बॉस के कुछ कंटेस्टेंट को इनके ऊपर शक होना भी शुरू हो गया है कि भाई ऐसे ये क्यों बात कर रहा है, शायद ये बाहर वाला तो नहीं ऐसा करके। सो बेसिकली इन्हीं सभी चीजों को लेकर जो साई केतन राव लव कटारिया को टारगेट कर रहे हैं, इवन कुछ टास्क में देखा गया कि वो लव कटारिया को हाथ से ऐसे पकड़ के खींच भी रहे हैं, अपने दोनों हाथों से उनका सर भी पकड़े हैं, जिसपे लव कटारिया भी बोले हैं कि ऐसा मेरे साथ मत करो, धक्का मत दो ऐसा करके। बेसिकली यही सभी चीज अभी elvish यादव को पता चल गया है, जिसपे elvish यादव ने साई केतन को एक ओपन वार्निंग दे दिया है। आप खुद सुनो।
कुछ कटारे को ऐसे ऐसे भी कर रहा है ना, और चलते चलते हुए कटारे का ऐसे जैसे करियो कैसे कर रहा था, मैं जैसे हूँ कटारिया हूँ हाँ।
हाँ। चलते आओ।
ये।
हाँ।
ठीक है, ये ये करा भाई माँ की कसम, मैंने उस पे देखी ट्विटर पे, मैंने क्या अरे मैं कहा इसकी इतनी मजाल कैसे होगी छोरे की। पर इतना बता सकते हैं कि बिग बॉस के बाहर भी जिंदगी है भाई, सही केतन राव भाई, ठीक है, हमारे भाई से थोड़ा प्यार से पेश आना, ये वो चलो अंदर अंदर की बात होगी, बाहर मत करना ये वाली चीजें ना। तो अर्चित बहुत बुरा आदमी है, अर्चित बुरा देख बारी एक बार वो करते।
मैं तो वैसे ही बुरा हूँ भाई।
इसके अलावा लाइव फीड के अंदर देखने को मिला है कि अरमान मलिक का विशाल पांडे के साथ में झगड़ा हो गया है। इसके पीछे का रीजन ये है कि आज भी एक नॉमिनेशन टास्क रखा गया है जिसमें विशाल पांडे अरमान मलिक को नॉमिनेट कर दिया है घर से बाहर जाने के लिए। यही चीज अरमान मलिक को पसंद नहीं आया है, जिसके बाद जब ये बाहर आए हैं तो अरमान मलिक विशाल पांडे को बहुत सारी चीजों को लेकर पोक करने लगे हैं। लाइव फीड के अंदर देखने को मिला है कि चूंकि विशाल पांडे को खाना बनाने का ड्यूटी दिया गया है, जिसकी वजह से अरमान मलिक विशाल पांडे को बोलते हैं कि तुझे रोटी बनाना है बट वो कच्ची नहीं होनी चाहिए, जिसपे विशाल पांडे बोलते हैं कि जैसे बनेगी वैसे तुमको खाना पड़ेगा, जिस पर अरमान मलिक बोलते हैं कि तुम्हारा ये टास्क है, तुमको अच्छे से करना पड़ेगा, इसके पहले तुमने क्या किया। जिसपे विशाल पांडे बोलते हैं कि बहुत सारे काम किए हैं भाई, जिसपे अरमान मलिक बोलते हैं बस कहीं कहीं झाड़ू मार देना कोई काम नहीं होता। फिर इनके बीच में आर्गुमेंट बढ़ जाता है। अरमान मलिक विशाल पांडे को बोलने लगते हैं कि तू लव कटारिया का चमचा है, दोगला है एंड इस तरीके से चीजें, जिसपे विशाल पांडे बोलते भी हैं कि भाई तुमसे ये उम्मीद नहीं किया था, ऐसे मेरे से बात मत करो ऐसा करके। फिर अरमान मलिक बोलते हैं कि तू दोगला है, तू टास्क सही से कर, तो बोलते हैं कि मैं करूंगा बट किसी के बाप का नौकर नहीं हूँ, जैसा कहेगा वैसा ही करूंगा। फिर देखा जाता है कि घर के अंदर जाते हैं तो वहां पे लव कटारिया रोकते हैं विशाल को एंड इस तरीके से इनके बीच में आर्गुमेंट बढ़ता ही जाता है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं fukra insaan के बारे में। सो fukra insaan भी mr Beast के वीडियो में फीचर होने वाले थे जिसमें carryminati फीचर हुए हैं, बट कुछ रीजन की वजह से वो वीडियो शूट के लिए नहीं जा पाए हैं। आप खुद देखो रीजन क्या था।
Sir, a lot of people text me कि भाई तुम्हारे 10 मिलियन हो गए, तुम mr Beast से कब मिलोगे। बहुत सारे लोग मैसेज करते हैं mr Beast से कब मिलोगे, तो मैं इस वीडियो का टाइटल रख दूंगा am I meeting Mr Beast, क्योंकि अभी recently Mr Beast texted me personally, I want you to feature in one of my videos, इस तारीख को वीडियो आ जाओ। बट टाइमलाइंस बहुत शॉर्ट थी एंड uh, मेरे पास यूएस का वीजा तब तक नहीं था, मैंने अप्लाई नहीं किया था और यूएस वीजा लगने में सबको पता है काफी टाइम लगता है। I told mister Beast की टीम, उन्होंने mr Beast टीम के साथ मेरा ग्रुप बनाया, मैंने बोला कि अगर आप वीजा लगवा सकते हो you can help in that, तो उन्होंने भी बोला कि अभी वीजा लगने मुश्किल हो रहा है, इसीलिए उस वीडियो में मैं नहीं हो पाया जो उन्होंने अभी बहुत सारे क्रिएटर्स के साथ करी है। But I am glad Carry भाई वहां पर थे, अगर मेरा भी वीजा लगता तो मैं भी होता कैरी भाई के साथ वहां पर, तो it would have been fun. But I hope कि वो वीडियो जो होने वाली है mr Beast की, carryminati भी है जिसमें carryminati जीत के आया हो, एंड I wish that कि he makes us our country proud. Let's go.
Okay, next बात करते हैं ज्ञान गेमिंग के बारे में। सो इनको अभी तक कोई जस्टिस नहीं मिल रहा है। जैसा आपको पता होगा कि अभी कुछ दिन पहले इनका एक एक्सीडेंट हो गया था जिसकी वजह से इनका एक पैर भी कट गया था, बट जो कल्प्रिट है उसको अभी तक कोई ढंग का सजा नहीं मिला है, जिसकी वजह से ज्ञान गेमिंग खुश नहीं है। इसके बारे में पहले भी ये बहुत अच्छे से अपने एक वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करके बताए हैं कि क्या क्या हुआ था, कैसे कैसे हुआ था, चाहो तो आप देख सकते हो जाके। बट उस वीडियो के बाद भी इनको कोई जस्टिस नहीं मिला है। तो कल ये एक और वीडियो पोस्ट करके और साथ ही साथ इस वीडियो को ट्विटर पर भी डाल के सब कुछ एक्सप्लेन किए और डिमांड किए हैं कि उनको जस्टिस मिलना चाहिए, जिनके सपोर्ट में कुछ यूट्यूबर्स भी आ रहे हैं जैसे कि देसी गेमर यानी कि अमित शर्मा भी उनके ट्वीट को कोट करते हुए लिखे कि despite Gyan Gaming losing his leg In the accident, the culprit was caught but released on bail. Where is the justice in this? Our system need a serious overhaul. Means कि जिस बंदे की वजह से ज्ञान गेमिंग का ये हाल हुआ है वो पकड़ा तो गया है बट बेल पे वो बाहर हो गया है, जिससे ज्ञान गेमिंग बिल्कुल भी खुश नहीं है और वो चाहते हैं कि इस बंदे को और भी ज्यादा सख्त सजा मिले। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं manoj dey के बारे में। सो क्या manoj dey पॉलिटिक्स ज्वाइन कर सकते हैं? क्योंकि इस बारे में वो एक ट्वीट करके बताया है कि पॉलिटिक्स में आने का ऑफर आ रहा है, क्या करे? जिसमें सम्राट भाई बोले कि यूट्यूबर की पावर। फिर इनके इसी ट्वीट के नीचे एक बंदे ने लिखा कि ये कहो ईडी पीछे पड़ गई है, जिसके रिप्लाई में manoj dey लिखे कि धनबाद में कोयला माफिया की कमी नहीं है भाई, पहले उनके पास जाए, हम क्या हैं, एक छोटा सा इंसान। ओके, एक बार फिर से बात करते हैं elvish यादव के बारे में। तो पिछले इस वीडियो के अंदर आपको बताया था कि elvish यादव shivani kumari को लेकर ऐसा बोले हैं कि shivani kumari की आवाज बहुत इरिटेटिंग है, जिसकी वजह से उनको सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज्यादा हेट मिल रहा था, बहुत सारी चीजें बोल बोल के लोग हेट दे रहे थे। तो उसी का रिप्लाई आज elvish यादव किए हैं।
पड़ी है।
shivani kumari पब्लिक हेट कर रही है भाई, कह रही है इसकी आवाज नहीं सुननी हमें।
मतलब वो भी डेड पड़े और अंदर कौन है?
और बहुत लोग भाई एक चीज मैं क्लियर करना चाहता हूँ, बहुत लोग कह रहे हैं भाई ये उस समाज से आती है तुम उसका मजाक उड़ा रहे हो। नहीं भाई, समाज वाली चीजें तो भूल जाओ, समाज वाली चीजें करनी होती है।
एज अ गेम तो सही है भाई,
हम जाट गुजर यादव ये सारी भी तो कर रहे होते हैं कि भाई कटारे जाट है, कटारे को वोट करो। नीरज भाई भी तो जाट था, जाट है ना नीरज भाई भी।
बिल्कुल।
हमने अभी एक बार भी ऐसा कोई जातिवाद नहीं करी ना कुछ करी। हम जज कर रहे हैं उनकी पर्सनैलिटी पे, ना कि उनके भाई वो किस बैकग्राउंड से आते हैं, किस समाज से आते हैं। हमें भाई कोई लेना देनी देना नहीं है। वो कंटेस्टेंट्स है बिग बॉस के घर में, सब बराबर है,
और हमारे लिए भाई छत्तीस बिरादरी, छत्तीस बिरादरी सब बराबर है।
सब चीज बराबर है भाई। इस धरती पे एक एक इंसान हमारे लिए सब बराबर है। हम उन चीजों में बिलीव नहीं करते, पिछड़ी सोच नहीं रखते। तो प्लीज ये वाली मेंटालिटी अपनी निकाल देना। कई लोग मैंने ट्विटर पर देखा, उसने गलत बोला shivani kumari के बारे में। अरे तो shivani kumari रिप्रेजेंट थोड़ी कर रही है किसी को, है
हम्म।
सही बात है।
कि एक जना जा रहा रिप्रेजेंट थोड़ी कर रहा है किसी को, वो अपनी खुद की पर्सनैलिटी पे है। तो भाई मैं यही बोलना चाहूंगा कि जो भी रहो
रियल रहो।
रियल रहो और मौज काटो, ठीक है।
ओके, सो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.